हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, एक अपडेट है और अब तो सब अपडेट ऐसी लगती हैं, ऑफिशियल है। चलो, group D NTPC को लेकर है, मुझे वाकई में नहीं पता है, मैं उसके ऊपर भी आरटीआई लगाने जा रहा हूं। किसके ऊपर? कि एग्जाम कंडक्टिंग एजेंसी है कौन सी, एपटेक है या टीसीएस है, मुझे नहीं पता। आप लोगों को पता हो तो मुझे बताना, और कोई पुष्टि हो तो भी बताना कि भाई यहाँ पर ये ऑथेंटिक इन्होंने बता दिया है। हालांकि कोई पता नहीं है। ALP टेक्नीशियन के बारे में भी अभी तक कुछ इस तरह की अपडेट्स नहीं आई हैं जो हम ऑफिशियली देखते हैं कि कौन करवाने वाला है, क्या करवाने वाला है और भर्ती ये कब तक पूरी कर देंगे। बट इनके कैलेंडर को देखते हुए लगता है कि ये नेक्स्ट साइकिल तक यानी कि जनवरी तक इस ALP को पूरा निपटा देंगे। टेक्नीशियन को ये फरवरी फरवरी मार्च तक ये पूरा निपटा देंगे, जैसा कि रेलवे ने कमिटमेंट किए हैं। अब कमिटमेंट्स तो कर रखे हैं काफी सारे, और बहुत सारे बच्चे इनके कमिटमेंट के चक्कर में अपनी लाइफ को भी बर्बाद कर रहे हैं। किस वजह से बर्बाद कर रहे हैं? एक ऐसी जॉब के लिए बर्बाद कर रहे हैं जिसको बहुत टाइम ड्यूरेशन में लाया जाता है, और वो बच्चा एक बहुत बड़ा बच्चा, बहुत संख्या में बच्चा, वो बैठा रहता है, इंतजार करता रहता है, और फिर वो पेपर भी अगर ट्रांसपेरेंसी ट्रांसपेरेंसी के साथ नहीं होते हैं तो फिर बच्चों को ज्यादा दुख होता है। खैर, इन सब चीजों पर चर्चा करेंगे और आज का ये ऑफिशियल नोटिस क्या है, ये ऑफिशियल अपडेट क्या है, इनके बारे में भी बात करेंगे कि कब तक भर्ती आपकी पूरी होगी, इन्होंने क्या कहा है इस ऑफिशियल अपडेट में, और एग्जाम की जिम्मेदारी किस जोन ने ली है। टेक्नीशियन और ALP का नहीं पता, लेकिन ग्रुप डी और NTPC के लिए कुछ स्पष्ट खबर आई है। बिलीव करने का मन तो नहीं करता है, लेकिन करनी पड़ती है क्योंकि ऑफिशियल अपडेट्स हैं और हमारा काम ही यही है कि बच्चों तक एक इंफॉर्मेशन पहुंचाना, जिससे कि स्टूडेंट्स अपनी तैयारी भी कर सकें। देखो, तैयारी तो करते रहना है, उसमें आपको कोई रुकावट नहीं आनी चाहिए, और अगर आप इस तरह की नेगेटिव थॉट्स अगर रुकावट बनाएंगे तो आप तैयारी नहीं कर पाएंगे। तो तैयारी आप करिए, क्योंकि वही तोड़ है, इस दरवाजे का एक ही तोड़ है। आइएगा स्टार्ट करते हैं आज का ये ऑफिशियल अपडेट। क्या है अपडेट, क्या चीजें हैं, सारी की सारी मैं आपको बताता हूं। रेलवे मंत्रालय द्वारा रेलवे बोर्ड ने 10 तारीख को यह निकाल दिया था, हालांकि ये 11 तारीख को हमारे पास आया है, पुष्टि भी की गई कि ऑफिशियल है या नहीं है, ठीक है। इसके बाद इन्होंने बोला है कि जो फिलिंग और filling up of group C post निकलेंगी जोनल रेलवेज थ्रू। एक्चुअल में ग्रुप सी जो होता है ना, ग्रुप सी के अंदर अब बहुत सारे लेवल बना दिए हैं, level one, level two, level three, level four, level five, level six. तो लेवल वन जो होता है उसको ग्रुप डी नाम दे दिया इन लोगों ने, है वो ग्रुप सी की पोस्ट ही, हाँ, लेकिन लेवल वन बोल दिया उसको। Two three four five six ये इन लोगों ने दे दिया अपना NTPC. तो इन्होंने ये बोला है कि NTPC ग्रेजुएट लेवल वाला, और अच्छी बात यह है, मुझे नहीं पता था, लेकिन कल ही मैंने NTPC के ऊपर एक इवेंट भी किया है, वहां मैंने बहुत अच्छे से चीजें समझाई हैं कि आप अपनी तैयारी शुरू कर दो।
बहुत अच्छे से समझाया है। और मैंने ग्रुप डी के ऊपर भी बोला था कि बेटा आप भी अपनी तैयारी शुरू कर दो, बोला था नहीं बोला था? बिल्कुल बोला था मैंने। वो इवेंट भी आप मेरी मेरे यूट्यूब चैनल पे जो अपना quick tricks by sahil sir है जाकर देख सकते हैं। तो इसमें इन्होंने क्या बोला है मैं आपको बताता हूं। जो एनुअल कैलेंडर आया है तो इन्होंने ये मान लिया है कि हमने एनुअल कैलेंडर दे दिया है, ये खुशी की बात मुझे लगी। हाँ, जिसमें recruitment of various group C post approved by the board, approved कर दी गई है, has already been published on the railway recruitment board website accordingly. इनका जो नोटिफिकेशन है for recruitment ALP tech and technician have also been published. 19 जनवरी को हमने ALP और, और अठारह मा-, 8 मार्च को हमने टेक्नीशियन पब्लिश भी कर दिया है according to the railway annual calendar. बहुत अच्छा भाई। In this connection competent authority has nominated nodal RRBs. अच्छा, इसके बाद इन्होंने बोला है कि हम एक अथॉरिटी नॉमिनेट कर रहे हैं, नोडल आरआरबीज बना रहे हैं जो कि आपका सीईएन इशू करेगी and for conduct of computer based test as per following table, और यही आरआरबी ही आपका सीबीटी कंडक्ट करवाएगी। इन्होंने इसके लिए ये एक क्या कर दी है, कमेटी बनाई, या कह सकते हैं एक, अ, कंपिटेंट अथॉरिटी बनाई है, नॉमिनेट की है। अब इन्होंने NTPC किसको सौंपा है? इन्होंने NTPC के जो सारे एग्जाम है, जिसमें मैंने आपको बोला कि इस बार NTPC दो एग्जाम्स में हो सकता है, एक अंडर ग्रेजुएट में और एक ग्रेजुएट में। अंडर ग्रेजुएट में लेवल 2 और लेवल 3 वाली पोस्ट आती है, कौन सी होती है वो भी बता दूंगा अभी, चिंता मत करो। और 4 5 6 वाली लेवल ग्रेजुएट में आती है, ठीक है, 4 5 6 लेवल वाली ग्रेजुएट के अंदर आती हैं। और इसकी, अ, नोडल, नोडल आरआरबी बनाई है अहमदाबाद, यानी कि अहमदाबाद ही आपका नोटिफिकेशन इश्यू करेगी। तो कभी भी अगर आपको NTPC से रिलेटेड अपडेट देखनी है, NTPC से रिलेटेड अपडेट आपको कहां मिलेगी? आरआरबी अहमदाबाद पे मिलेगी। एग्जाम भी आपका जो सीबीटी कंडक्ट होगा वो भी आरआरबी ही करवाएगी अहमदाबाद, ठीक है। एक पैरामेडिकल कैटेगरी का पेपर भी होने वाला है, इन्होंने अब इशू कर दिया है कि एनुअल कैलेंडर के अंदर जो पैरामेडिकल कैटेगरी का पेपर है वो आरआरबी पटना देखेगी, ठीक है भैया। लेवल वन, लेवल वन किसका? ग्रुप डी का। तो ग्रुप डी का कौन देखेगा भाई? ग्रुप डी का देखने वाला है आरआरबी भोपाल। और मिनिस्ट्रियल आइसोलेटेड कैटेगरी इसका देखेगा आरआरबी गुवाहाटी। इन्होंने इन आरआरबीज को नोडल बना दिया है कि भाई ये सब कुछ करने वाले हैं, ठीक है। आइए इसके बाद बोला गया है कि it has also been decided that the junior engineer including CMS and CMA NTPC graduate and under graduate level 1 paramedical and ministerial categories of post zonal railways and Production you may assess their vacancies as per the following time schedule. अब यहां पर हम आपको टाइमलाइन भी बताने वाले हैं कि आपकी भर्ती कब तक पूरी हो जाएगी। ये इनके अकॉर्डिंग है, हाँ इन्होंने बोल दिया है। और मुझे थोड़ा सा यहां पर एक पॉजिटिविटी नजर भी आती है, हाँ थोड़ी सी तो नजर आती है कि इन्होंने एक टाइमलाइन तो अप्रूव की है कि भैया हम जो NTPC ग्रेजुएट लेवल तक का जो एग्जाम है ना 4 5 6 वाला, उसकी जो हम और, अ, NTPC अंडर ग्रेजुएट वाला और जूनियर इंजीनियर वाला और पैरामेडिकल वाला, जिनका नोटिफिकेशन जून और जून जुलाई सितंबर, जून जुलाई सितंबर, ये 3 महीने इन्होंने लिए हैं, ठीक है, जून जुलाई अगस्त और सितंबर, 4 महीने और 4 पोस्ट हैं ये, समझ रहे हो, जून जुलाई अगस्त सितंबर, ये 4 पोस्ट हैं, 4 महीने इन्होंने लिए हैं, हर महीने एक एक पोस्ट आएगी। वैकेंसीज असेसमेंट होंगी 30/6 तक, यानी कि जो 30/6/2025 तक की वैकेंसी ये काउंट करेंगे इसमें, ये बात इन्होंने स्पष्ट बोल दी गई है। और बोल रहा गया है कि भाई अप्रैल मई 2024 तक की, अ, असेसमेंट ऑफ वैकेंसीज होगी। अब O I R M S after approval होगा और आपका जो प्रपोजल फॉर ड्राफ्ट है वो जून 2024 में बनाकर आपको दे दिया जाएगा। नोटिफिकेशन आपको जून 2024 में इनका आ जाएगा, ठीक है। और जो लेवल 1 की पोस्ट है, जो ग्रुप डी वाली पोस्ट है और मिनिस्ट्रियल आइसोलेटेड कैटेगरी है, ये 30 सितंबर 2025 तक भर्ती प्रक्रिया पूरी कर देंगे ये लोग, ऐसा इनका कहना है भैया, मेरा कहना नहीं है। ये 30, आम, जून तक ये पूरी भर्ती कर देंगे 2025 तक, मतलब पेपर वेपर करवाना पुरवाना जो भी होता है वो सब कर देंगे। हाँ आप समझ रहे हो, ये वो भी हो सकता है, मौके की नजाकत हम भी समझ रहे हैं, हाँ। लेकिन चलो ठीक है, एक नोटिस आया, बताना आवश्यक है, सितंबर 2024, ठीक है, इनका नोटिफिकेशन आपका आ जाएगा सितंबर में, ग्रुप डी का नोटिफिकेशन आपको सितंबर में आ जाएगा। इन चारों वैकेंसीज का नोटिफिकेशन आपको ये जून 2024 में दे देंगे। और जून जुलाई अगस्त सितंबर मैं क्यों बोल रहा हूं, इसके पीछे भी रीजन है, बताऊं? चलो बताता हूं। ये कैलेंडर है, इन्होंने देखो जुलाई से सितंबर डाला है, मैंने कुछ नहीं बोला, ये तो इन्होंने खुद नहीं बोला है। और अक्टूबर नवंबर दिसंबर इन्होंने ये डाला है, और अब यहां पर ये लिख रहे हैं कि सितंबर 2024 में दे देंगे, तो ठीक है, जल्दी दे देंगे, अच्छी बात है, ठीक है। सर ट्वेल्थ वालों के लिए क्या है, ये रहा ना, मैंने बताया ना आपको, कल मैंने पूरा NTPC ग्रेजुएट और अंडर ग्रेजुएट वाले की बात की थी। तो जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन जिनका ट्वेल्थ है ना, वो इन पोस्ट को भर सकते हैं, junior clerk cum typist NTPC के अंदर, account clerk cum typist, junior ticket keeper, train clerk, commercial cum ticket clerk, ये लेवल 2 और लेवल 3 की पोस्ट हैं, आप भर सकते हो।
इसी के साथ साथ जिनका ये 2019 का नोटिफिकेशन है, मैं उसका कल, कल ही मैंने एक इवेंट किया था NTPC के ऊपर कि तैयारी शुरू कर दो बेटा, वैकेंसीज भी आने वाली है और तैयारी अभी से करोगे तो अच्छी होगी, वरना फिर थोड़ी कच्ची रह जाती है, और कच्ची रह जाती है तो जो पहले से प्रिपेयर होते हैं वो ले जाते हैं सिलेक्शन। तो आप लोग जो नए हैं, ऑलरेडी जो पुराने हैं, वो समझदारी से काम करें और अच्छी तैयारी शुरू कर दें, ठीक है। ये देखो ग्रेजुएट लेवल की पोस्ट है सारी, senior clerk cum typist, junior accountant, junior account assistant cum typist, senior time keeper, ये सब कुछ मैंने स्टेशन मास्टर की सबसे अच्छी लेवल होती है, सबसे अच्छी पैसा आता है स्टेशन मास्टर के पास, तो वो भी ये ग्रेजुएट वाली पोस्ट है और ये ट्वेल्थ वाली पोस्ट है, ये ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए, ठीक है। हाँ ठीक है ना, चलिए। और बाकी स्टेज स्टेज सब मैंने बता दिया, फिटनेस लेवल मैंने बता दिया। NTPC के पेपर में देखो 90 मिनट का पेपर होता है, 40 नंबर आपकी जीके के आते हैं, जीके और जीएस, 30 नंबर मैथ के आते हैं और 30 नंबर रीजनिंग के आते हैं, और 100 क्वेश्चन का पेपर होता है और एक बटे तीन नेगेटिव मार्किंग होती है। ये NTPC सीबीटी वन की बात है। सिलेबस पूरा वही है जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं अभी मेरे कोर्सेस में, पूरा टीचर्स जो हमारे पढ़ा रहे हैं वही सिलेबस है, तो पूरा वहीं से आएगा। मैंने वही बोला था कि आप तैयारी कर लो टाइम से। इसी तरह से सीबीटी टू का भी जो सिलेबस है ना, पैटर्न में बस 120 क्वेश्चन कर दिए, बाकी 50 35 35 सिलेबस बिल्कुल टू कॉपी है, कॉपी पेस्ट। सीबीटी वन का और सीबीटी टू का आ, सिलेबस बिल्कुल सेम है। ये मैं आपकी बात कर रहा हूं NTPC की, है ना। चलिए, और मैंने NTPC के लिए जो जो पोस्ट है ना, उसमें जो जो, जो स्किल टेस्ट मांगे हैं वो भी मैंने आपको दिखा दिए थे। कल मैंने इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो भी किया था, ठीक है। ये है ग्रुप डी के लिए। अब ग्रुप डी में आपको जो एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है इस बार तीन साल का, तो ग्रुप डी के लिए जो एज हो जाएगी 18 से 36 हो जाएगी इस बार, ठीक है। ग्रुप डी में सीबीटी होगा तो वो 90 मिनट का पेपर होगा, 25 जनरल साइंस, 25 मैथ, 30 रीजनिंग और 20 करंट अफेयर, 100 क्वेश्चन आते हैं। एक सौ, एक बटे तीन नेगेटिव मार्किंग होती है। ग्रुप डी का भी सिलेबस बिल्कुल एज it is है, जैसा हम आपको बता रहे हैं, वही number system, pipe and system check कर लो, अब विश्वास नहीं हो रहा ना, number system, elementary statistics, pipe and system, सब कुछ वही है, सारे के सारे टॉपिक सेम है, बस इधर उधर कर दिए और कुछ भी नहीं है, ठीक है। और फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होता है ग्रुप डी में, ये ग्रुप डी की बात कर रहा हूं, ये है। तो आप अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं। एक ये नोटिस आया, मेरा पर्पस था, मैंने बता दिया आपको सारा का सारा क्या नोटिस है, ये कब तक वैकेंसी को टाइमली कंप्लीट करने के बारे में बात कर रहे हैं ये लोग, कौन लोग, आरआरबी बोर्ड वाले, कि हम 30 जून तक इनको वैकेंसी पूरी करा देंगे भर्ती। असेसमेंट यहां तक लिया गया है, इसका मतलब यहां तक करा सकते हैं ये, और 30 सितंबर 2025 तक पूरा करा देंगे, पेपर वेपर सब ले ला के, इस साल वाली 2024 वाली। अच्छी बात है, चलो बढ़िया है अपने लिए, बुरा नहीं है, ठीक है, अच्छा सोचा है। तो देखते हैं अब ये कितने सालों तक चीजें चलती हैं। तो ये पूरा का पूरा प्लानिंग आप लोगों के सामने है, तैयारी कर सकते हो आप, और अभी भी देरी नहीं हुई है, और आप लोगों के लिए तो फिर भी बहुत अच्छा है कि आप हमारी एप्लीकेशन से जुड़कर तैयारी करो।
बुरा नहीं मानना है बेटा, करनी पड़नी, जिसको लगता है कि उसको आवश्यकता है अभी से पढ़ने की तो वो पढ़ सकता है। सर मैं कैसे पढ़ूं, आप मुझे तरीका बताओ। मैं वो बता दूंगा आपको कि आपको हमारा एक आरआरबी बैच है, रेलवे रिकॉर्ड ब्रेकिंग बैच, ये हम पहले ही ला चुके हैं, तो आप लोगों को ये ज्वाइन करना है सर। तो सर इसमें तो पहले वीडियो हो चुकी होंगी, लेकिन आपको फर्क नहीं पड़ता, आपके लिए तो एक साल की वैलिडिटी मिलेगी, आपको एक साल की वैलिडिटी मिलेगी अगर आप आज जुड़ते हो तो, आज से एक साल की वैलिडिटी मिलेगी, पहली बात तो। सर इसमें NTPC भी कवर हो जाएगा, ग्रुप डी भी पूरा कवर हो जाएगा, मेरा जवाब होगा हाँ। तो सर हम पढ़ेंगे कब? आपके पास तो रिकॉर्डेड वीडियो होंगी इसमें। मैंने कहा भाई लाइव भी चल रहा है ये और आपका ये रिकॉर्डेड भी है, ठीक है, मतलब इसकी जो वीडियो हो चुकी है वो रिकॉर्डेड रहेंगी, एक साल तक रहेंगी। तो आपको कैसे पढ़ना है, आप अपना टाइम ड्यूरेशन बनाकर टाइम टेबल के हिसाब से पढ़ना शुरू कर दो बस। तो सर सब कुछ मिल जाएगा? हाँ। इससे बेहतरीन कोई बैच है? इससे बेहतरीन कोई बैच आपको इंडिया में नहीं मिलेगा, भारत में नहीं मिलेगा, ये गारंटी दे रहा हूं मैं आपको, हंड्रेड परसेंट गारंटी है सर। ठीक है भाई, तो हमारी एप्लीकेशन पर जाकर आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो, ट्रस्ट करते हो तो। अगर आपको केवल मैथ का ज्वाइन करना है तो मैथ का भी अभी अभी मैं ज्वाइन करने के लिए भी इसलिए बोल रहा हूं कि अभी नवरात्रि का हमारा ऑफर चल रहा है, ये 599 का ही मिल रहा है, ये मात्र 1899 का मिल रहा है, फर्जी बैच नहीं है। तो आप लोग इसी तरह की प्राइस भी देखेंगे इनकी। हाँ, पूरा पूरा एक को एक ये सिलेबस है मेरा मैथ का, और ये पूरा एक्चुअल सिलेबस आपके ग्रुप डी में आता है, और ग्रुप डी का लेवल बाकी सबसे अच्छा है, और NTPC का लेवल भी बिल्कुल अच्छा है। तो बेस्ट प्राइस आपको मिल रही है, 16 तारीख तक ये ऑफर वैलिड है। हमारी एप्लीकेशन से आप देख सकते हैं सभी रेलवे एग्जाम्स के लिए आपका आरआरबी बैच है, जहां मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस सबके फाउंडेशन। मैथ फाउंडेशन अकेला लेना चाहते हो तो 599, रीजनिंग 499 और साइंस 399 मिल जाएगा। कैसे लेना है, एप्लीकेशन को डाउनलोड करके पेड कोर्स में जाना, मनपसंद बैच सेलेक्ट करना, उसके ज्वाइन पे क्लिक करना, ज्वाइन पे क्लिक करने के बाद सबमिट करके लिंक आएगा, लिंक पे क्लिक करके बाय now के ऊपर कूपन कोड है, इस कूपन पे जरूर लगा देना भैया, कूपन लगाओगे तब जाके डिस्काउंट मिलेगा। तो जिसको जुड़ना है वो जुड़ जाना, जिसको तैयारी शुरू करनी है आप हमारे चैनल से जुड़ जाइए। चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। ऐसी ही ऑफिशियल अपडेट मैं आपको सबसे पहले दूंगा। चैनल वीडियो को लाइक करिए अगर इंफॉर्मेशन अच्छी लगी है, कमेंट करिए कि आपकी क्या राय है कि वैकेंसी आप लोगों के लिए कितनी आ सकती है, और इस वीडियो को शेयर करिए जिससे बाकी बच्चों तक भी ये वीडियो पहुंच सके। ठीक है, चलिए उम्मीद करता हूं कि ये चुनावी जुमला ना हो और ये एक्चुअल में हो। भगवान से यही प्रार्थना है कि इन बच्चों के भविष्य के साथ खेलना बाहर के लोग बंद करें, ये बात ध्यान रखना। और जिन बच्चों को तैयारी करनी है वही कोर्स खरीदें, जिन बच्चों को तैयारी नहीं करनी है उनको खरीदने का कोई मतलब नहीं है बेटा, पैसे मत डालना कहीं पर भी। आपको जेन्युइनली अगर पढ़ाई करनी है, सीरियस हो आप, तो ही आप पैसे डालना, अदरवाइज आप घूमते रहिए, ज्यादा बेटर रहेगा। ठीक है, तो जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। वीडियो को शेयर कर दीजिए जिससे कि सभी विद्यार्थियों तक ये पहुंच जाए। Take care.